जिलाधीश कांगड़ा राकेश प्रजापति का अभी तबादला न किया जाए। यदि सरकार ने उपायुक्त का तबादला किया तो इसका पंचायत प्रतिनिधि विरोध करेंगे। इसी के चलते जिला कांगड़ा के पंचायत प्रतिनिधियों ने जिला प्रशासन के माध्यम से मुख्यमंत्री जयराम ठाकुर को ज्ञापन भेजा है। जिला परिषद सदस्य वार्ड नंबर आठ भटियाड़ा जिला कांगड़ा जोगिंदर सिंह पिंकू के नेतृत्व में पंचायत प्रतिनिधियों ने एडीसी के माध्यम से मुख्यमंत्री को उपायुक्त कांगड़ा राकेश प्रजापति का तबादला न करने हेतु ज्ञापन सौंपा है, जिसमें उन्होंने मांग की है कि जिलाधीश कांगड़ा को जिला कांगड़ा से न बदला जाए। उन्होंने मांग में कहा है कि जैसे प्रदेश सरकार एवं आम जनता को भी मालूम है कि इस महामारी की तीसरी लहर का अंदेशा जताया जा रहा है, जिसके चलते जिलाधीश कांगड़ा को इस महामारी कोरोना काल तक इस अवधि के लिए एक वर्ष यहाँ और रखा जाए। उन्होंने कहा कि क्योंकि उपायुक्त कांगड़ा के कारण ही कांगड़ा जिला पूरे देश में अलग पहचान बनाए हुए है और इनके द्वारा जिला कार्यालयों में वीआईपी कल्चर खत्म कर दिया गया है, जिसके चलते आम व्यक्ति भी उपायुक्त कार्यालय में उपायुक्त महोदय से मिल सकता है एवं अपनी समस्याओं का समाधान करने के लिए उनसे बातचीत कर सकता है। उन्होंने कहा कि उपायुक्त कांगड़ा सरल स्वभाव के चलते आम जनता की समस्याओं का समाधान फोन के माध्यम से भी कर देते हैं। उन्होंने कहा कि यदि उपायुक्त कांगड़ा का तबादला होता है तो जिला कांगड़ा के 90 फीसदी पंचायत प्रतिनिधि एवं पूर्व पंचायत प्रतिनिधि सरकार का विरोध करेंगे और प्रदेश सरकार को आगामी चुनावों में इसका खामियाजा तक भुगतना पड़ सकता है। इस दौरान जिला परिषद सदस्य जोगिंदर सिंह भटियाड़ा वार्ड, रविंद्र कुमार बधानी वार्ड, सोनिया देवी थारू वार्ड, रितिका शर्मा बतलाई वार्ड और श्रेष्ठा देवी पालमपुर वार्ड इत्यादि से वहां आए हुए थे।
नमस्कार, मेरा नाम जोगिंदर सिंह पंकू है, मैं जिला परिषद भटियाड़ा वार्ड से हूँ और आज यहाँ पर 20 प्रधान, उप प्रधान, सात जिला परिषद, जिसमें धर्मशाला के बागनी वार्ड से हमारे श्रेष्ठा मैडम जी, नगरोटा से मैडम सोनिया जी, ठारू से बतल्ला बतल्ला से हमारे जिला परिषद जी, बीडीसी मेंबर मगरोटी, अंबाड़ी, ढड़म्ब, मेटी और बसनूर से बीडीसी मेंबर और मैक्सिमम प्रधान जो हमारे बैदी है, सनोरा है, डुगियारी है, भड़ियाड़ा है, सभी प्रतिनिधि यहाँ पर आए हैं और माननीय मुख्यमंत्री हिमाचल प्रदेश सरकार को एक ज्ञापन दिया जा रहा है, जिसमें सरकार से मांग की जा रही है कि जिस प्रकार सुनने में आ रहा है कि डीसीओ के तबादले होंगे, सरकार से निवेदन है कि जिला कांगड़ा का जो डीसी हैं श्री राकेश कुमार प्रजापति जी, उनका तबादला न किया जाए, क्योंकि कोविड काल में लगातार दो साल बीत गए हैं, जिसके चलते हुए डीसी साहब का शासनकाल भी दो साल का हुआ है और उनका तालमेल लोगों के साथ व्यक्तिगत तौर पर है और फोन के माध्यम से हर समस्या का समाधान करते हैं। एकमात्र जिला में ऐसे डीसी आए हैं जिनकी जिनको फोन के व्हाट्सएप के माध्यम से भी समस्या का समाधान वो करते हैं। जिस प्रकार सरकार के द्वारा जनमंच कार्यक्रम चलाए गए हैं, लेकिन हमारे डीसी श्री राकेश कुमार प्रजापति जी के द्वारा प्रतिदिन जनमंच जो वो अपने जिला कार्यालय में रखा गया है। वीआईपी कल्चर वहाँ पे खत्म है, किसी भी प्रकार का एंट्री पास वहाँ पे नहीं लगता है। सरकार से हम निवेदन करते हैं कि किसी भी प्रकार का आगे आने वाले समय में आंदोलन न किया जाए। उसके चलते हुए सरकार से हम आग्रह कर रहे हैं कि जिला कांगड़ा के डीसी का तबादला न हो।
अगर आपकी मांग नहीं मानी जाती तो अगला कदम क्या रहेगा?
देखो, अगला कदम तो ये भी है कि पिछले कल हम सब लोगों ने आपस में बात की है और कल जो है सभी मंडल स्तर पर ज्ञापन दिए जाएंगे माननीय मुख्यमंत्री जी को, और तबादला होता है तो कहीं ना कहीं आने वाले समय में जो उपचुनाव हो चाहे अगले चुनाव हो जिसमें सरकार को हानि हो सकती है, क्योंकि एकमात्र डीसी के द्वारा जिला में प्रशासन बहुत अच्छी तरह से चलाया जा रहा है। हर पंचायत प्रतिनिधि इस समय यहाँ पे आने के लिए तैयार है, लेकिन कोविड के चलते हुए यहाँ पे आना उनका उचित नहीं समझा गया, इसके इसके चलते हुए यहाँ पे नहीं आए। इसके चलते हुए कल अपने अपने एसडीएम कार्यालय में ज्ञापन देंगे और यदि तबादला होता है तो कहीं ना कहीं सरकार को विरोध का सामना करना पड़ेगा, जिसमें सरकार खुद जिम्मेवार होगी।